इस सीरप का उपयोग बच्चों में सरदी, खासी, जुकाम, बुखार की समस्या में उपयोग किया जाता है जैसे कि आज हम आपको सिफेक्जीम ओरल सस्पेंसन सीरप के बारे में बताएंगे सिफएक्जीम ओरल सस्पंसन सीरप का उपयोग बच्चों में क्या दिक्कत क्या परेसानी हो जाती है तब डॉक्टर देते हैं या फिर सिफएक्जीम ओरल सस्पंसन सीरप का उपयोग बच्चों में कौन-कौन सी दिक्कत कौन-कौन सी बीमारी में उपयोग किया जाता है बोखासी जुकांभ की जब समस्या हो जाती है बच्चों में जैसे कि बच्चों की जब नाक बायने लगते हैं उसकी वजा से अगर उनके सरीर में किसी परकार का इंफैक्चन हो गया या फिर अगर उनकी बौडी में बखार की जैसा महसूस होता है तब डॉक्टर बखार की दवा के साथ में सिफेक्जिम ओरल सस्पेंशन एंटिवाइटिक ये सीरप देते हैं और जैसे कि अगर बच्चों के कान में किसी परकार का इंफेक्शन हो जाता है या फिर बच्चों को टाइफाइड बुखार की समस्या रहती है तब डॉक्टर के द्वारा ये दिया जाता है और जैसे कि इस ओरल सस्पेंशन सीरप का उपयोग बच्चों में नीमोनिया की समस्या हो जाती है तब डॉक्टर के द्वारा सिफेक्जिम ओरल सस्पेंशन का उपयोग करने के लिए दिया जाता है या फिर अगर बच्चे के सरीर में कहीं पर किसी परकार से फोड़ा- हुनसी हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा सिफेक्जिम ओरल सस्पेंशन सीरप दिया जाता है सिफेक्जिम ओरल सस्पेंशन सीरप या एक परकार से एंटिवाइटिक सीरप होता है ये छोटे बच्चों में दिया जाता है जैसे कि अगर बच्चों के सरीर पर या बच् सीपरकार का इंफेक्शन हो गया हो या फिर जब हम आपको इस दोग बारे में जैसे कि जो दौगा जो होता है बच्चे की दिककत परिषाना और उसके बाडी बेट को देखते हुए डॉक्टर इस दौगा का डोग निधारित करके देते हैं लेकिन फिरवी हम आपको नालेज के परपस से बता देते हैं कि जो इस दवा का डूज होता है जैसे की जीरो से एक साल तक के बच्चों को एक हमल यह दवा डॉक्टर के दॉहरा दिया जाता है जब बच्चा एक से तीन साल के बीच में होता है तब डॉक्टर के दौरा दो से धाई एमल बच्चे को पिलाने के लिए दिन में दो बार बताया जाता है और जैसे कि अगर बच्चा तीन साल से लेके पांच साल के बीच में रहता है तब डॉक्टर के दौरा चार से पांच एमल इसी बच्चे को दिन में दो बार पिलाने के लिए बताया जाता है इसके अलावा अगर आपके बच्चे को कोई दिकत कोई परसानी है तो आप अपनी नजदीगी डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपरा करके दवा लें कोई भी इंजक्शन कोई भी दवा आप अपनी मरजी से ना लें